Hello friends, how are you? उम्मीद करते हैं कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है अपने ही YouTube channel trade for profit में हमेशा की तरह। तो यहाँ पर आज इस अपडेट में बात करेंगे कि बिटकॉइन बैन या cryptocurrency Ban in India, ये क्या मसला है, इसको प्लान किया जा रहा है, किस तरीके से होगा, क्योंकि इससे पहले भी देखिए एक ब्लैंकेट बैन आरबीआई लगा चुका है क्रिप्टो करेंसीज पर। उसके बाद अ, सुप्रीम कोर्ट ने उसको हटाया था, वहाँ से उस अब यहाँ पर एक नई न्यूज़ निकल कर आ रही है कि सरकार फिर इस पर विचार कर रही है। तो चलिए इस न्यूज़ की सच्चाई जानने की कोशिश करते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बहुत ज़रूरी बात दोस्तों कि हम कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं है, हम जो भी आपको बताते हैं वो हमारी खुद की निजी रिसर्च होती है, अदरवाइज़ ज़्यादा कुछ नहीं होता है। तो हम यहाँ, हम या हमारा चैनल आपको कहीं पर भी बाई या सेल करने की या किसी भी स्टेप को उठाने की बात नहीं करता है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि बिटकॉइन डॉट कॉम की न्यूज़ है कि India, Indian government reconsider, reconsiders banning crypto currencies. तो यहाँ पर ये बात की जा रही है कि यहाँ पर इसको फिर से दोबारा से विचार किया जा रहा है इस पर कि क्रिप्टो करेंसी को बैन कर दिया जाए, ठीक है। तो दोस्तों उसके पहले मैं यहाँ पर एक चीज़ आपको दिखाना चाहूँगा कि जो पिछला जो ब्लैंकेट बैन लगा था, यहाँ पर आप देखोगे, एक मिनट, ये देख सकते हैं कि ब्लैंकेट बैन जो लगा था कि पिछली बार जब यहाँ पर आप देखोगे कि 6 अप्रैल 2018 की न्यूज़ है, जब आरबीआई ने क्रिप्टो करेंसीज के ऊपर ब्लैंकेट बैन लगा दिया था कि वो या उनके अधीन जितने भी बैंक हैं वो किसी भी क्रिप्टो करेंसीज में लेन देन करने वालों के साथ काम नहीं करेंगे। मोटा मोटा बोला जाए दोस्तों तो आप अपना जो एक्सचेंजेस पर क्रिप्टो करेंसीज को बेच के अपना फंड जो वहाँ से पैसा आपको लाना होगा अपने अकाउंट में वो नहीं कर सकते हो, और ना ही वहाँ से कोई भी डिपॉजिट किसी एक्सचेंज पे कर सकते हो। तो ये 6 अप्रैल 2018 की बात है, ठीक है। उसके बाद एक लंबी लड़ाई के बाद वहाँ पर कुछ टाइम पहले आई थिंक मेरे ख्याल से मार्च के महीने में इंडियन गवर्नमेंट ने उसको वहाँ से सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया और वो बैन हटाया गया, ठीक है। तो उसके बाद एक थोड़ा सा सहूलियत मिल गई थी सारे क्रिप्टो करेंसीज के यूज़र्स को कि अब यहाँ पर हम ट्रेड वगैरह कर सकते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों चिंता यहाँ पर लोगों को सता रही है कि अब हम देखिए, होता यह है कि अब मेहनत करके अगर बंदा कोई कमाता है, अपनी कैपिटल को गेन करता है और उसके बाद इस तरीके की न्यूज़ेज़ आ जाती हैं, उसका दिल थोड़ा सा छोटा हो जाता है। तो चलिए दोस्तों दिल छोटा करने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर डिटेल से न्यूज़ दूंगा। और दूसरी चीज़ आपने देखा होगा जितनी भी न्यूज़ेज़ आपको मिली होंगी वो इंग्लिश यानी इंग्लिश लैंग्वेज में मिली होंगी आपको। तो काफ़ी सारे हमारे हिंदुस्तान के, इंडिया के बंदे हैं जिनको इंग्लिश पूरी तरह से नहीं आती है। वो अगर देखिए इकोनॉमिक्स टाइम पर भी चले जाएंगे या कॉइन टेलीग्राफ पर भी ये न्यूज़ है, तो वहाँ पर टोटल इंग्लिश लैंग्वेज का यूज़ है, तो वहाँ पर आपको समझ में नहीं आते। लेकिन दोस्तों मैं हूँ आपका सहायक, ठीक है। मैं आपको क्रिप्टो करेंसीज हो, स्टॉक मार्केट हो या फॉरेक्स मार्केट हो, उसमें सहायता करने के लिए, मदद करने के लिए बैठा हूँ। तो यहाँ पर मैं जो भी अपडेट दूंगा पूरी न्यूज़ होल सोल आपको हिंदी भाषा में मिलेगी, जो हमारी मातृभाषा है, उस हिंदी भाषा में आपको अच्छे से समझ में आएगा और आपको अच्छे से समझ में आएगा वहाँ पर। बिल्कुल मैं उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, जो बंदे वहाँ पर जाकर पूरी उसको पढ़ना चाहते हैं जाके पढ़ सकते हैं। तो सबसे पहले चलिए दोस्तों चलते हैं इकोनॉमिक्स डॉट कॉम पर, ठीक है। ये देख सकते हैं कि दोस्तों इकोनॉमिक्स डॉट कॉम की ये न्यूज़ है। यहाँ पर आप देखोगे कि ये देखिए सिंबल है ई टी, यानी कि यहाँ पर आपको कंफर्म होना चाहिए कि इकोनॉमिक्स डॉट कॉम पर हैं, ठीक है। सर्च बार में भी आप देखोगे तो इकोनॉमिक्स टाइम्स, ठीक, और यहाँ से हम इसको पढ़ने की कोशिश करते हैं तो यहाँ पर देखिए कितना अच्छे समझ में आएगा। अभी भाई देखिए कुछ अब कुछ लोग ऐसे हैं जो इंग्लिश लैंग्वेज को अच्छे तरीके से समझ लेते हैं तो उनके न्यूज़ समझ में आ जाती है। कुछ बंदे ऐसे हैं कि जिनको इंग्लिश लैंग्वेज नहीं समझ में आती है तो उनका तो एकमात्र विकल्प यही है कि भाषा हमारी मातृभाषा हिंदी है, तो अगर हिंदी में अपडेट दी जाए तो कितनी अच्छी बात होगी, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर सरल भाषा का प्रयोग करता हूँ खुद भी और आप तक भी सरल भाषा का प्रयोग में अपडेट पहुँचाने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पर आप देखिए कि क्रिप्टो करेंसी पर स्थायी रोक के लिए सरकार लाएगी कानून, ठीक। उसके बाद देखिए कितना अच्छे समझ में आएगा आपको हिंदी में। सरकार क्रिप्टो करेंसी पर स्थायी प्रतिबंध, यहाँ से पढ़िएगा इस जगह से, ठीक, यहाँ से पढ़िएगा। सरकार क्रिप्टो करेंसी पर स्थायी प्रतिबंध लगाने के लिए कानून लाने जा रही है। सरकार इस बारे में भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई के सर्कुलर से इतर प्रभावी कानूनी ढांचा बनाएगी। एक वरिष्ठ सरकारी अधिकारी ने यानी एक वरिष्ठ सरकारी अधिकारी ने ईटी यानी इकोनॉमिक्स टाइम को बताया, अंतर मंत्रालयी परामर्श यानी आईएमसी जो बनी थी, इंटर मिनिस्ट्रियल कंसल्टेशन के नाम से आई थिंक उसका वो फुल फॉर्म है, के लिए एक नोट वित्त मंत्रालय द्वारा यानी फाइनेंस मिनिस्ट्री द्वारा लाया गया है, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट ने 4 मार्च को, यहाँ पर देखिए ये बहुत अच्छा पैराग्राफ है, सुप्रीम कोर्ट ने 4 मार्च को क्रिप्टो करेंसी पर पूरी तरह से रोक लगाने वाले भारतीय रिजर्व बैंक के सर्कुलर को निरस्त कर दिया था। यानी जो ब्लैंकेट बैन आरबीआई ने लगाया था उसको पूरी तरह से जो हमारा सुप्रीम कोर्ट है, माननीय सुप्रीम कोर्ट है, उसने उसको निरस्त कर दिया था 4 मार्च 2020 को, ठीक है। 4 मार्च 2020 को उसको पूरी तरह से निरस्त कर दिया था। अब देखिए यहाँ पर आगे चलते हैं। रिजर्व बैंक ने क्रिप्टो करेंसी पर रोक के लिए सर्कुलर जारी किया था। इसके बाद अब सरकार इसे कानूनी जामा पहनना चाहती है, यानी गवर्नमेंट ये चाहती है कि ये जो रिजर्व बैंक ने क्रिप्टो करेंसी पर रोक लगाई थी, एक बैन लगाया था, इस पर एक कानूनी जामा पहना दिया जाए, कानूनी इसको मतलब एक लीगली एक उसमें ले लिया जाए, लीगल करना है या इलीगल करना है, ठीक है, ताकि भविष्य में देश में क्रिप्टो करेंसी पर पूरी तरह से रोक लगाई जा सके। दोस्तों ये एक दिक्कत वाली बात हो सकती है, लेकिन अभी फ़िलहाल आपको कुछ करना नहीं है। यहाँ पर देखिए उसके नीचे दिया है, यहाँ से देखोगे आप इस पैराग्राफ को कि ये नोट कैबिनेट के परामर्श यानी एडवाइस के बाद जो बाद में संसद को यानी पार्लियामेंट को भेजा जाएगा। विशेषज्ञों ने कहा है कि अगर ये पहले के प्रस्ताव की तरह है, अगर ये मतलब पहले जो जो प्रस्ताव आरबीआई ने पहले दिया था उसी की तरह है तो नया कानून cryptocurrency के निवेशकों, एक्सचेंजों और बिटकॉइन जैसी आभासी मुद्राओं में काम करने वाली अन्य संस्थाओं के लिए एक झटका होगा। अगर ये उसी तरीके का मामला यहाँ पर बनाते हैं तो ये एक झटका हो सकता है थोड़ा सा, यहाँ पर देखिए विचलित कर सकता है ये ये न्यूज़ आप लोगों को, लेकिन सब कुछ अपना कान आँख नाक सब कुछ खोल के ही रखना है, उसके बाद ट्रेडिंग करनी है, क्योंकि ट्रेडिंग में दोस्तों काफ़ी मेहनत पड़ती है। अब उसके बाद नीचे चलते हैं इस पैराग्राफ की तरफ, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि एक उच्च स्तरीय सरकारी पैनल ने जुलाई 2019 में cryptocurrency के सभी रूपों पर, सभी रूपों पर, देखिए जो यहाँ पर इसमें डरने की बात नहीं है, यहाँ पर देखिए ये सरकारी पैनल जो वहाँ पर क्रिएट किया गया था जुलाई 2019 में, ये देखिए जुलाई 2019 में cryptocurrency के सभी रूपों पर, मतलब cryptocurrency में किसी भी तरीके से आप जुड़े हो तो उस पर प्रतिबंध के लिए एक मसौदा कानून तैयार किया गया था। लेकिन देखिए दोस्तों, कोई भी कानून तैयार होता है तो उसको पास किया जाता है हमारा जो माननीय लोकसभा है, पार्लियामेंट है, वहाँ से, ठीक है। इसमें 25 करोड़ रुपए तक का जुर्माना, यहाँ पर देखेंगे आप, एक मिनट, ये देखिए इसमें जो दोस्तों है कि 25 करोड़ रुपए का जुर्माना और 10 साल तक की कैद का सुझाव दिया गया था, एडवाइस किया गया था। जैसे कि अगर मान लीजिए हम सिंपल वे में बात करते हैं कि जैसे अगर मैं कोई बिजनेस ऑपरेट करता हूँ और कहीं पे कोई दिक्कत आती है, किसी को रखना है नहीं रखना है, क्या करना है उसको, तो जैसे कि हम अपने जो एम्प्लॉय होते हैं उनको लगा देते हैं कि भाई इनकी जांच पड़ताल करो कि इनको क्या करना है, ठीक है। तो वो एक जब अपनी पूरी जांच पड़ताल करने के बाद एक सुझाव देते हैं हमें कि साहब ये आप इस तरह से कर लो कि इस पर अगर ये इस तरह इस काम करता है तो इस पर इतना जुर्माना लगा सकते हैं, दस इतनी इतनी कैद का, तो ये एक सुझाव दिया करते हैं। यहाँ पर देखिए बिल्कुल एक क्लियर कट आपको दिखाई पड़ेगा, ये एक सुझाव दिया गया था, इसमें डरने की बात नहीं है, अभी ये पास नहीं हुआ, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके की न्यूज़ेस आपको बिटकॉइन से रिलेटेड, cryptocurrency से रिलेटेड पहले भी दिखाई जा चुकी हैं। तब इसमें कितनी सच्चाई है तो देखिए यहाँ पर अभी काफ़ी टाइम लगेगा। अगर ये सर्कुलर जाता है और उसके बाद ये देखिए, पहले तो सबसे पहले यहाँ पर ये क्या बोल रहे हैं कि यहाँ पर मैंने पढ़ा था कि ये देखिए ये नोट, ये नोट कैबिनेट के परामर्श के बाद, यानी जो कैबिनेट है उसके परामर्श आपस में सलाह मशवरा करने के बाद संसद को भेजा जाएगा, यानी पार्लियामेंट को भेजा जाएगा। फिर पार्लियामेंट में देखिए ये एक बहुत ही लंबा प्रोसीजर होता है, फिर ये पहले परामर्श के लिए उसमें काफ़ी टाइम लगेगा, उसके बाद ये पार्लियामेंट को भेजा जाएगा, वहाँ भी काफ़ी टाइम लगेगा, फिर वहाँ पर सहमति बनेगी तो इस तरह का कानून बन सकता है, ठीक है। जो फिर अगर वो इसको इलीगल करते हैं तो जाहिर सी बात है भारत के संविधान के अनुसार हमें चलना है, इसमें फिर इसमें फिर हमें किसी भी तरीके का लेन देन नहीं करना। अगर हो सकता है कि देखिए जिस तरीके से मोदी जी का सपना था कि डिजिटल इंडिया का, तो उस हिसाब से अगर देखोगे तो मुझे नहीं ऐसा लगता है कि इसको बैन करेंगे cryptocurrency को। और एक यहाँ पर जो एक न्यूज़ निकल कर आएगी वो पॉजिटिव होगी, ये हमारी उम्मीद है। इससे पहले देखिए इस तरीके की स्थिति से लगातार 2018 के बाद से, देखिए 2000 अप्रैल 2018 के बाद से लगातार cryptocurrency के यूज़र्स इस तरीके की न्यूज़ से दो चार हो रहे हैं, ठीक है। तो इसमें आपको अब अपना दिमाग चलाना है कि क्या करना है। देखिए थोड़ा सा अगर हम वक्त रहते थोड़ा सा स्टॉक मार्केट की तरफ मूवमेंट कर लेते हैं या फॉरेक्स की तरफ मूवमेंट कर लेते हैं, स्टॉक मार्केट की तरफ मूवमेंट कर लेते हैं दोस्तों ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि टोटली रेगुलेटेड काम है, गवर्नमेंट का ही एक उपक्रम है, वो गवर्नमेंट का ही काम है, गवर्नमेंट उसको बढ़ावा देती है कि अपने ही स्टॉक्स में आप ट्रेडिंग करें, बाई सेल करें, होल्डिंग करें, ये करें वो करें, तो ज़्यादा अच्छा होगा। अगर हम ये कर सकते हैं कि देखिए 50% कैपिटल को उठाकर स्टॉक मार्केट में, देखिए ट्रेडिंग उसी तरह से होती है, बस थोड़ा सा टाइम टेबल का फ़र्क होता है, ठीक है। ये ट्वेंटी फोर इंटू सेवन चलती है cryptocurrency की मार्केट, उसका टाइम थोड़ा दोस्तों छः घंटे का होता है कि सवा नौ से सवा तीन, ठीक है। तो इसमें इतना घबराने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा दिमाग से हमें चलना है। अगर हमें ट्रेडिंग ही करनी है तो हमें फिर उसके लिए देखिए प्लेटफॉर्म की ज़रूरत नहीं है। ऐसा नहीं है कि यहाँ पर जो हम cryptocurrency में ही ज़्यादा कमा पाएंगे, हम स्टॉक मार्केट में ज़्यादा नहीं कमा पाएंगे। इसीलिए दोस्तों मैं बराबर time to time stock market से रिलेटेड वीडियो भी डालता रहता हूँ, आपको अपलोड करता रहता हूँ, ताकि आपका रुझान थोड़ा सा उधर बढ़े। लेकिन कुछ लोगों ने दोस्तों सोच लिया है कि उनको cryptocurrency में ही काम करना है, तो देखिए स्टॉक मार्केट में भी काम करिए, cryptocurrency में भी काम करिए, और उसके बाद फॉरेक्स में काम करिए। होता यह है कि भाई हम एक ही स्क्रिप्ट को क्यों पकड़ के चलें, ठीक है। हमें जब काम करना है तो हमें फिर तीनों में ही काम करना है, तो हम तीन नहीं तो फिर भी दो में तो काम कर सकते हैं कि स्टॉक और cryptocurrency में काम कर सकते हैं आराम से, ठीक है। तो यहाँ पर आपको उम्मीद करता हूँ कि समझ में आया होगा। यहाँ पर मैंने देखिए टोटली हिंदी लैंग्वेज में आपको ये अपडेट पढ़ाई है, और पूरा आप यूट्यूब चेक कर लेना कि जितने भी इस टाइप के जो आ, ये जो ये न्यूज़ है इसके जो भी वीडियोज़ हैं उसमें हिंदी में आ, आपको जानकारी दी गई है कि इंग्लिश में लगाकर ही अपनी मैनुअल जानकारी दे दी गई है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों इस पेज का ये जो आप हिंदी की जो न्यूज़ देख रहे हैं इस पेज का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ पर आप क्लिक करिएगा, सीधे आप इस पेज पर आ जाओगे इकोनॉमिक्स टाइम्स के, जहाँ पर ये हिंदी वर्जन है इसका। तो हिंदी वर्जन पर जाकर आप आराम से इसको पढ़ सकते हो, देख सकते हो, समझ सकते हो, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, मैंने आपको एडवाइस कर दिया है कि थोड़ा सा आपको मूवमेंट करना चाहिए स्टॉक मार्केट की तरफ, ठीक है। उसके बाद देखिए मैंने दो वीडियो डाले थे, इतने बेहतर मतलब इतनी अच्छी थ्योरी मैंने वहाँ बताई थी आर एस I diversion और हिडन डाइवर्जन, लेकिन उसको लोगों ने ज़्यादा पसंद नहीं किया, तो ये उनका अपना आउटलुक है दोस्तों। मेरा काम था मैंने कर दिया, अब आपको देखना पसंद करना वो आपके ऊपर है, ठीक है। और यहाँ पर मैंने ये आपको बिल्कुल क्लियर कर दिया प्राइस, इस ये अपडेट थोड़ी सी बड़ी हो सकती है लो दोस्तों, लेकिन आप देखोगे तो मैंने आपको बहुत अच्छे समझाया है इसमें, इतना तरीके से आपको किसी भी बंदे ने। और मेन तो सबसे बड़ी चीज़ है कि हिंदी लैंग्वेज का प्रयोग किया गया है, पूरी न्यूज़ हिंदी में है, आपको अच्छे समझ में आई होगी। चलिए दोस्तों मुझको इजाज़त दीजिए, चलता हूँ, गुड बाय, अल्लाह हाफिज़, फिर मिलूंगा, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।